हमारी लास्ट वीडियो का टॉपिक था फॉर्मल कम्युनिकेशन। आज की इस वीडियो का टॉपिक है informal communication. Informal communication refers to the communication in which the employees of an organization interact with each other unofficially. यानी कि जब एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करने वाले एम्प्लॉयज कोई भी मैसेज कन्वे करते टाइम एक लाइन ऑफ अथॉरिटी का ध्यान ना रखें या एक फ्रेंडली वे में कोई भी वो बातचीत करते हैं तो वो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन होता है। इस कम्युनिकेशन को हम ग्रेपवाइन कम्युनिकेशन भी बोल देते हैं। इसको ग्रेपवाइन क्यों बोला जाता है? जैसे कि अगर आपने एक अंगूर की बेल देखी हो तो अंगूर की बेल जो है काफ़ी उलझी हुई होती है, जिसका आप स्टार्टिंग और एंड जो है इजीली नहीं पता लगा सकते कि वो कहाँ से स्टार्ट हुई है और कहाँ वो एंड हो रही है। इसी तरीके से कम्युनिकेशन भी ग्रेपवाइन कम्युनिकेशन होता है। यानी कि कई बार क्या होता है कि जो सेंडर होता है उसका आप पता नहीं लगा पाते हैं कि मैसेज किस पर्सन ने कन्वे किया था और ना ही आपको उसके लास्ट रिसीवर का पता होता है। तो इसलिए that's why इसको हम ग्रेपवाइन कम्युनिकेशन बोलते हैं। अब इनफॉर्मल कम्युनिकेशन के जो नेटवर्क हैं, मेन फोर नेटवर्क हैं, जैसे कि फॉर्मल के नेटवर्क हमने पढ़े थे। इसमें फर्स्ट नेटवर्क है गॉसिप। गॉसिप आप सभी जानते हैं, गॉसिप का मतलब क्या होता है? गप्पे मारना अपने फ्रेंड्स के साथ या किसी भी ग्रुप में। तो गॉसिप में क्या होता है कि जो मैसेज करने वाला होता है सेंडर, उसके नियर बाय बहुत से पर्सन होते हैं और वो सभी के साथ वो मैसेज कन्वे करता है। यानी कि उस अप, अपने नियर बाय वो जितने भी लोगों को देखता है वो उन सभी को मैसेज कन्वे कर देता है। That's why इसको हम गॉसिप कम्युनिकेशन बोलते हैं, gossip communication network. Next is cluster. Cluster क्या होता है? गुच्छा। क्लस्टर में जैसे कि अंगूर की बेल का मैंने एग्जांपल दिया आपको, क्लस्टर कम्युनिकेशन में जो एक्चुअल सेंडर है, जैसा कि आप इस पिक में देख पा रहे हो, वो वन, यानी कि वन ने मैसेज अपने नियर बाय, उसके नियर बाय टू पर्सन थे, टू भी था और थ्री, उसने थ्री को भी कन्वे कर दिया और टू को और फोर को भी कन्वे कर दिया, फोर भी उसके नियर बाय था। फोर के नियर बाय था सेवन, सिक्स एंड फाइव, उसने भी तीनों को मैसेज कन्वे कर दिया। और फिर फाइव के नियर बाय तीन लोग थे, एट, नाइन और टेन। यानी कि हम क्या करते हैं इस कम्युनिकेशन में, या सेंडर जो है अपने नियर बाय जितने भी पर्सन होते हैं उन सभी को वो मैसेज पास कर देता है। फिर आगे जो रिसीवर थे, जैसे कि यहाँ रिसीवर ए फर्स्ट के केस में टू भी रिसीवर था, थ्री भी रिसीवर था और फोर भी। अब टू के नियर बाय कोई नहीं था, इसलिए ये मैसेज, ये चेन यहीं खत्म हो गई। थ्री के नियर बाय भी कोई नहीं था, लेकिन फोर के नियर बाय तीन लोग थे, फाइव, सिक्स एंड सेवन, उसने तीनों को मैसेज कन्वे कर दिया। यानी कि जो भी मैसेज रिसीव करता है, अगर उसके नियर बाय कोई और लोग हैं तो वो उनको वो मैसेज तुरंत कन्वे कर देता है। तो इसलिए इसको क्लस्टर पैटर्न बोलते हैं। नेक्स्ट है single strand. Single strand chain pattern की तरह ही होता है, जैसे कि हमने फॉर्मूला में पढ़ा था, एक चेन की फॉर्म में हम कोई मैसेज कन्वे कर सकते हैं। एंड लास्ट है प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी मीन्स कि जो सेंडर है उसके नियर बाय बहुत से लोग हैं, लेकिन वो सभी को मैसेज नहीं कन्वे ना करके कुछ सिलेक्टेड पर्सन को ही मैसेज कन्वे करता है, उसकी मर्जी है वो किसको इन्फॉर्मेशन पास करना चाहता है और किसको नहीं पास करना चाहता है। जैसे कि ये क्लस्टर का एग्जाम्पल था, अब वन के नियर बाय टू भी था, थ्री भी था और फोर भी था, तो क्लस्टर में तो उसने तीनों को मैसेज पास किया, लेकिन प्रोबेबिलिटी में क्या होगा, फर्स्ट के नियर बाय टू है, थ्री है, फोर है, तो हो सकता है कि फर्स्ट थ्री और फोर को मैसेज पास कर दे, टू को पास ना करे। यानी कि डिपेंड करता है, प्रोबेबिलिटी है कि वो किसको मैसेज पास करेगा और किसको मैसेज पास नहीं करेगा।